दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Maharashtra में शिवसेना के सांसद Sanjay raut के द्वारा की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह से महाराष्ट्र की राजनीति जो है पहले ही बहुत ही भयानक तरीके से गरमाई हुई है, लेकिन अब जो है शिवसेना के सांसद Sanjay raut ने एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले काफ़ी टाइम से जो सेंट्रल एजेंसी है यानी कि सीबीआई और ED के द्वारा लगातार एनसीपी, शिवसेना और कांग्रेस के बड़े नेताओं के खिलाफ में कार्रवाई की जा रही थी, जिसको लेकर जो Sanjay raut हैं उनके द्वारा लगातार ED और सीबीआई के ऊपर सवाल उठाया जा रहा था और बोला जा रहा था कि ये जो है bjp नेताओं के इशारे पे काम कर रही है, मतलब सेंट्रल एजेंसी जो है bjp नेताओं के इशारे पर कार-, काम कर रही है। ये अपडेट जो, ये दावा जो है Sanjay raut के द्वारा किया जा रहा था। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में खुद Sanjay raut जो है ED के पास, ED के पास पहुंचे हैं। Sanjay raut के द्वारा कल एक बार फिर से एक इंटरव्यू दिया गया मीडिया के सामने, जहां पर उनके द्वारा किरीट सोमैया के ऊपर एक बार फिर से निशाना साधा गया और बोला गया कि किरीट सोमैया ने पवई के पेरूनाग में पुनर्वास परियोजना में करीब 300 से 400 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। साथ में ही किरीट सोमैया के बेटे के ऊपर भी आरोप लगाया। इस घोटाले से संबंधित सारे के सारे दस्तावेज जो डॉक्यूमेंट हैं, मतलब कि जो एविडेंस हैं, वो मेरे पास मौजूद है। Sanjay raut के द्वारा दावा किया गया कि सारे के सारे एविडेंस जो है मेरे पास मौजूद हैं। मेरे पास सारे के सारे दस्तावेजों के कम से कम 2 ट्रक लोड है। इनके द्वारा ये शब्द यूज किया गया है कि जितने भी एविडेंस हैं किरीट सोमैया के खिलाफ में, उसके लमसम 2 ट्रक जो सबूत है वो मेरे पास मौजूद है, जिसको लेकर मैं जा रहा हूँ ED के पास और ED को जो है ये सारी की सारी डॉक्यूमेंट जो है, जो एविडेंस है किरीट सोमैया और bjp नेताओं के खिलाफ में, उसको जो है मैं सौंप दूंगा। उसके बाद मैं वेट करूंगा कि ED के द्वारा bjp नेताओं के ऊपर कार्रवाई की जाती है या नहीं। अगर bjp नेताओं के ऊपर कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि मैं एविडेंस, अ, अ, जो सबूत है वो भी पेश कर रहा हूं, अगर उसके बाद कार्रवाई की जाती है तो मैं समझ जाऊंगा कि ED जो है पूरी तरह से निष्पक्ष होकर काम कर रही है। लेकिन अगर सबूत सौंपने के बाद भी ED के द्वारा कार्रवाई नहीं की जाएगी तो ये समझ लिया जाएगा कि जो ED की टीम है और सीबीआई की टीम है ये जो है bjp नेताओं के दम पर, मतलब bjp नेताओं के इशारे पर काम कर रही है। साथ में ही इस इंटरव्यू में इनके द्वारा ये भी बोला गया कि मैं महाराष्ट्र के सीएम uddhav thackeray से भी मिलने जा रहा हूं और उनको जो है ये सारे के सारे दस्तावेज यानी कि जो एविडेंस है इसको भी मैं महाराष्ट्र के सीएम uddhav thackeray के साथ में शेयर करूंगा। उसके बाद देखता हूं कि uddhav thackeray जो है इस पर क्या रिएक्ट करते हैं और उनके द्वारा जो है इस पर क्या कार्रवाई की जाती है। By the way, Sanjay raut के द्वारा जो दावा किया गया है कि 2 ट्रक जो एविडेंस है वो किरीट सोमैया और bjp नेताओं के खिलाफ में इनके पास में मौजूद है। अब 2 ट्रक दस्तावेज क्या हैं क्या नहीं वो तो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा, लेकिन जैसा कि Sanjay raut के द्वारा दावा किया गया है कि उनके पास में एविडेंस है और वो जा रहे हैं ED के पास इसको सौंपने, इसकी वजह से कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में पॉलिटिशियन के बीच में एक बार फिर से पूरी तरह से हलचल मचा हुआ है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें।